हम यहाँ पे देखेंगे कि हमने कैसे कस्टम Docker की Images वगैरह क्रिएट करनी है, उसका क्या प्रोसेस है। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि वाई custom Images, हमें custom Images की ज़रूरत क्या है। हमने बहुत सारे डिफरेंट टाइप की Images वगैरह को यूज़ करके देखा है। जो Images की चॉइस है वो किस तरह हम करते हैं वो डिपेंड करता है कि हमें साइज़ ऑफ image, अगर हमें बिल्कुल छोटी साइज़ की image चाहिए तो हम अल्पाइन या बीजी बॉक्स वगैरह यूज़ करेंगे। जहाँ हम उस पर डिसाइड करते हैं कि किस डिस्ट्रीब्यूशन के बेस पे हम करना चाहते हैं कि हमें यूबंटू वाली चाहिए कि हमें डेबियन वाली चाहिए कि सेंटोएस वाली चाहिए कि रेड हैट वाली कि अल्पाइन वाली चाहिए। और उस जो image है उसके अंदर आपका सॉफ्टवेयर कौन सा होना चाहिए। सॉफ्टवेयर पाइथन होना चाहिए, जावा, वेब सर्वर वगैरह, माई सीक्वल या मारिया डीबी, उनके हिसाब से। अब हम क्या करना चाहते हैं, अपनी कुछ custom Images वगैरह क्रिएट करना चाहते हैं, बट हमें ज़रूरत क्यों है। कई बार क्या होता है कि जो Images हमारे पास अवेलेबल होती हैं वो हमारी रिक्वायरमेंट्स पूरा नहीं करती हैं। हम चाहते हैं कि जो हमारी Images हैं वो जैसे हमें ज़रूरत है उसी के हिसाब से हमें अवेलेबल हो। जैसे कि हमारे केस में हमने देखा कि हमने ज़्यादातर एग्जांपल में एक इंजन एक्स वाली image वगैरह का यूज़ किया है, बट उसमें दिक्कत क्या थी कि जब भी हम उसको डिफ़ॉल्ट जो image है उसको डिप्लॉय करते थे तो वो एक बड़ा सारा डिफ़ॉल्ट पेज दिखाता था। तो हमें क्या करना पड़ता था, हमें एक उसको जो लेंथ है आउटपुट को उसको छोटा करने के लिए क्या करना पड़ता था, कुछ स्पेशल कमांड्स वगैरह चलानी पड़ती थी जहाँ हमें आउटपुट को है कि वो क्या करना पड़ता था, ट्रिम करना पड़ता था। अब हम चाहते हैं कि नहीं, हमारा जो डिफ़ॉल्ट पेज हो वो क्या है कि थोड़ा सा छोटा हो, बिल्कुल सिंपल वन लाइन वाला हो। सेकंड प्रॉब्लम उस image के साथ थी कि अगर हम तीन डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमें वेब पेजेस चाहिए किसी पर्पज़ के लिए, बट अगर हम वो image यूज़ कर रहे थे इंजन एक्स वाली, तो तीनों अगर हमने पोड वगैरह क्रिएट करेंगे तो वो सेम ही डिफ़ॉल्ट पेज करेगा। अब हम ऐसा नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि एक image हो वो अलग टाइप का डिफ़ॉल्ट पेज डिस्प्ले करे, दूसरे वाला दूसरा, तीसरे वाला तीसरा। और हम और भी एक चीज़ चाहते थे कि जो हमारी जो Images हों, जो भी वेब सर्वर वाली Images हों, वो क्या होनी चाहिए, उनका साइज बहुत छोटा होना चाहिए। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने क्या करना है कि हमने जो बेस image है, जो image है वो उसको क्या है, अल्पाइन यूज़ किया है। अब हम जब Images की बात करते हैं तो काफ़ी सारी पॉपुलर Docker Images हैं, जैसे इंजन एक्स, आगे उसका वर्जन हो गया 1.16 अल्पाइन, या इंजन एक्स स्टेबल अल्पाइन, फिर हमारे पास है 1.17 अल्पाइन, ये अल्पाइन डिस्ट्रीब्यूशन के बेस पे हैं। फिर हमारे पास इंजन एक्स 1.17 है, या इंजन एक्स लेटेस्ट है, या इंजन एक्स मेनलाइन है, ये डेबियन डिस्ट्रीब्यूशन पे है। फिर हमारे पास जो और दो जो पॉपुलर Images हैं वो हैं अल्पाइन, अल्पाइन 3.9, अल्पाइन 3.10, 3.11 और लेटेस्ट वाली है। और उससे भी एक बड़ी छोटी इमेज है जिसको हम बीजी बॉक्स बोल देते हैं 1.31। ये वर्जन्स वगैरह चेंज होते रहते हैं, नए के नए वर्जन्स आते रहते हैं। तो ये हमारे पास एक बीजी बॉक्स लेटेस्ट भी है। ध्यान रखना कि डिफरेंट वर्जन जो हैं डिफरेंट स्पेसिफिक इमेजेस के अवेलेबल हैं। तो वर्जन जो हमें डिफाइन होता है वो टैग से कि क्या है ये, जैसे यहाँ पे इंजन एक्स अल्पाइन है तो ये एक टैग हो गया, मेन लाइन एक टैग हो गया। अगर किसी इमेज के ऊपर वो नहीं कोई टैग लगा हुआ है तो वो हम क्या कंसिडर करते हैं कि वो लेटेस्ट टैग होगा। तो हमेशा ध्यान रखना कि ये जब ये एक अच्छी प्रैक्टिस है कि आप हमेशा जो टैग को स्पेसिफाई कीजिए। आपने ध्यान रखना कि इमेज जो है अगर उसके ऊपर टैग अल्पाइन है तो इसका मीनिंग वो अल्पाइन डिस्ट्रीब्यूशन पे बेस्ड है। तो जो सबसे बड़ा एडवांटेज अगर हम अल्पाइन इमेज को बेस इमेज की तरह यूज़ करते हैं तो वो क्या होता है कि जो हमारी जो कस्टम इमेजेस वगैरह बिल्ड करेंगे उसका जो साइज़ होगा वो बड़ा स्मॉल होगा। दूसरी हम एक जो इमेज यूज़ करते हैं काफ़ी वो है बीजी बॉक्स, उसका साइज़ आप देखोगे हार्डली जो है 1.22 MB के करीब है। तो हम डिफरेंट टाइप डिफरेंट इमेजेस वगैरह यूज़ करते हैं अकॉर्डिंग टू हमारी जो नीड्स हैं। तो सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा कि ये जो हम बीच बीच में एक इमेज यूज़ करते रहे हैं Vipin two four one one slash curl वाली, उसको थोड़ा सा ग्राफिकल रिप्रेजेंट करते हैं। और हम बार बार एक टर्म सुनते रहते हैं कि बेस इमेज होती है, फिर लेयर्स होती हैं इमेजेस के अंदर, फिर एक राइटेबल लेयर होती है, वो सारा कुछ क्या है। तो अभी तक हमने क्या है कि मोस्ट ऑफ द टाइम हमने क्या किया, इंजन एक्स अल्पाइन या इंजन एक्स 1.16 अल्पाइन या अल्पाइन 3.11 या Vipin two four one one curl और बीजी बॉक्स वगैरह इमेजेस वगैरह यूज़ की हुई है। ये सारी इमेजेस वगैरह जो हैं स्टैंडर्ड इमेजेस है, एक्सेप्ट एक में एक इमेज के जो Vipin two four one one curl वाली है वो हमारी अपनी ये क्रिएट की हुई इमेज है, कस्टम इमेज है। ये जो इमेज थी वो अल्पाइन के बेस थी। ध्यान रखना कि जो Docker की इमेजेस है वो डिफरेंट लेयर की, जैसे कई बार हम केक बनाते हैं उसमें first layer second third, same भी जो जो Docker Images हैं वो भी क्या है वो डिफरेंट लेयर्स की बनी हुई हैं। जब हमने ये वाली Vipin two four one one at the rate curl slash curl वाली इमेज बनाई थी तो हमने जो अल्पाइन है 3.8 उसको एज ए बेस इमेज ले लिया। मीन इस केस में हमारी जो बेस इमेज है वो अल्पाइन है। फिर उसके अंदर हमने क्या कर दिया, एक कर्ल यूटिलिटी ऐड कर ली। कर्ल बेसिकली एक ब्राउज़र है, टेक्स्ट ब्राउज़र, हम बार बार काफ़ी इसको यूज़ करते हैं। तो हमने इसलिए एक इमेज ऐसी चाहते थे कि कि जैसे उसको इमेज को रन करें उसके अंदर हमें ये कर्ल ब्राउज़र हमें मिल जाए, और हम साइज भी छोटा चाहते थे इसलिए हमने बेस इमेज को क्या लिया है, अल्पाइन की तरह लिया है।
फिर हमने क्या किया, बेस लेयर पे जो लेयर कर दी क्रिएट, तो इसको दोनों को कंबाइन करके हमारी क्या बन गई, एक image बन गई custom image Vipin two four one one जो स्लैश कर्ल वाली image है। तो ध्यान रखना कि जैसे ही हम कंटेनर क्रिएट करते हैं, जो भी हमारी image है, चाहे कस्टम है चाहे स्टैंडर्ड Images हैं, वो क्या करता है, एक राइटेबल लेयर क्रिएट कर देता है। तो ये जो image की जो लेयर है प्लस जो राइटेबल लेयर है उसको हम क्या कर देते हैं, कंटेनर भी बोल देते हैं। तो इस केस में तो सिर्फ दो ही लेयर है, हो सकता है कुछ Images में पांच भी लेयर हों तो दस भी लेयर हो, डिपेंड करता है कम्प्लेक्सिटी, आप क्या जो custom image है उसकी कितनी कम्प्लेक्स आपको चाहिए, उस हिसाब से आप डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स आप क्रिएट कर सकते हो। फिर ध्यान रखना है कि हम जब Docker Images की बात करते हैं तो क्या-क्या मेथड्स हैं हमारे पास Docker image को क्रिएट करने के। तो यहाँ पे डायग्रामेटिकली इस अगर हमें Docker की image चाहिए, सपोज अल्पाइन चाहिए जहाँ यूबंटू बेस या सेंटोएस या इंजन एक्स बेस, तो सबसे बेस्ट तरीका है कि आप जो Docker रजिस्ट्री है जहाँ hub dot Docker dot com है, वहाँ से आप क्या कर लोगे, उस image को पुल कर लोगे। तो ये एक तरीका है। अगर आपने अपनी custom Images बनाई हैं तो आप रजिस्ट्री में भेजना चाहते हो तो उसके लिए हम क्या करते हैं, पुश Image जो command से क्या करते हैं, जो रजिस्ट्री पे भेज सकते हैं। जैसे हमने जब अपनी custom Images बनाएंगे तो हम चाहते हैं वो किसी को भी अवेलेबल हो दे, तो हम क्या करेंगे, इन Images को क्या कर देंगे, Docker रजिस्ट्री पे पुश कर देंगे ताकि औरों को भी अवेलेबल हो। अगर बाई चांस हमने जो Docker Images है उसको रिमूव करना है तो उसके लिए हम R M I command use करते हैं, रिमूव image command. अगर हमने डिफरेंट डिफरेंट टैग देनी है Images को तो हम एक टैग करके command use करते हैं उसके लिए। जो सबसे बढ़िया तरीका है किसी image को कस्टम को क्रिएट करना, उसके लिए हमारे पास मेथड होता है कि हम एक Dockerfile क्रिएट कर लेते हैं। जैसे इस केस में हम फ्रॉम इंजन एक्स 1.16 अल्पाइन, ये हमारी बेस image होगी। अब उसके अंदर एक हमने फाइल डाल देनी है, कॉपी कोई भी के कस्टम जो है डिफ़ॉल्ट पेज है उसकी एक image डाल देते हैं, फाइल डाल देते हैं, जिसमें किस command से copy one dot H T M L इस डायरेक्टरी में हम कॉपी कर देते हैं जी index dot H T M L. और फिर इस image, इस Dockerfile को यूज़ करके भी हम जो है अपनी image को बिल्ड कर सकते हैं। फिर कई बार यह सपोज हमारे एक वी एम्स के अंदर कुछ Images हैं या एक पीसी के अंदर Images हैं, हम उसको दूसरे किसी वी एम या पीसी पे शिफ्ट करना चाहते हैं तो हम हमारे पास एक और मेथड है कि इन Images को हम सेव कर लेंगे सपोज उसका जो फॉर्मेट हो सकता है image डॉट आर, और अगर दूसरी जगह जहाँ लेके जा रहे हैं वहाँ पे हम लोड कमांड से उसको क्या कर लेंगे, लोड कर लेंगे। एक और भी तरीका है हमारे पास, ये अल्पाइन image, सपोज हमने अल्पाइन image बेस्ड एक और जो है custom image बनानी है तो हम उसका क्या करेंगे, कंटेनर बना लेंगे। सपोज हमने अल्पाइन image के C one C two container बना लिए, हम ऐसा नहीं है कि ये अल्पाइन के ही बनाने हैं, यूबंटू का भी कर सकते हैं, इंजन एक्स का भी कर सकते हैं, सेंटोएस का भी। जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल तौर पे दिया है कि हमने अल्पाइन image का कंटेनर सी वन और सी टू क्रिएट कर रहे हैं, जो सेंटोएस जो image है उसका टेस्ट करके कंटेनर क्रिएट कर रहे हैं, और जो इंजन एक्स का हम वेब के तरह से कर सकते हैं। और क्या-क्या ऑपरेशंस वगैरह हम परफॉर्म कर सकते हैं इन containers पे। हम containers को स्टार्ट कर सकते हैं, स्टॉप कर सकते हैं, रीस्टार्ट कर सकते हैं, एग्जीक्यूट कर सकते हैं, उसके अंदर कुछ कमांड्स वगैरह चला सकते हैं, अटैच कर सकते हैं टर्मिनल, उसको रिमूव कर सकते हैं। अब सपोज हमने अल्पाइन बेस्ड करनी है तो हम जब कंटेनर क्रिएट कर देंगे तो हम क्या करेंगे, उसके अंदर जो भी पैकेज रिक्वायर्ड है, सपोज कर्ल चाहिए हमें तो कर्ल को इंस्टॉल कर देंगे, या ई linux चाहिए ई linux को इंस्टॉल कर देंगे। फिर हम क्या करेंगे, कमिट कमांड के साथ उसको क्या कर देंगे, कमिट कर देंगे, वो एक नई image क्रिएट कर देगा। ध्यान रखना Images से अगर आपने कंटेनर बनाने हैं तो आप रन कमांड को यूज़ करते हो। और कई बार अगर आपने containers का बैकअप लेना है तो हमारे पास क्या है, उसको एक्सपोर्ट करके आप लेके जा सकते हो कहीं दूर और दूसरी मशीन पे, और वहाँ पे आप क्या कर लोगे, इंपोर्ट। तो ये सारे मेथड्स हैं हमारे पास जो Docker Images क्रिएट करने के। पर हमारे केस में जो हम image को यूज़ करेंगे, जो image कस्टम क्रिएट करने के लिए करेंगे, Dockerfile को यूटिलाइज करेंगे। तो उसके लिए हम आगे देखते हैं कि कैसे क्रिएट करनी है और कैसे उसको आगे हम बिल्ड करेंगे Images को।